नमस्ते सभी को। तो आज हम देखेंगे कि आ, लोग आपके बारे में आ, क्या पसंद करते हैं। सो ये लोगों का पर्सपेक्टिव है आपके लिए। आ, आप कैसे हैं वो अलग हो सकता है। ये चीज़, ये बात सिर्फ वैसी बातें होंगी जो लोगों को अच्छी लगती हैं आप में, ठीक है। तो आज बहुत हल्का फुल्का और अच्छा अच्छी सी reading होगी, ऐसे मुझे फील हो रहा है। सो चलिए देखते हैं कि लोग क्या पसंद करते हैं आपके बारे में, लोगों को क्या बात अच्छी लगती है आप में। सो हमारे पास तीन पाइल हैं, पाइल 1, पाइल 2 और पाइल 3। पाइल 1 है ये एक कैप, ये टोपी पहन रखी है एक महिला ने। आ, पाइल 2 है एलिफेंट, ये एक हाथी है। और पाइल 3 है एक हार्ट जो कि कुछ बोल रहा है क्योंकि एक मैसेज के अंदर है, ठीक है। आम, तो वीडियो पॉज करिए और आ, जिस भी पाइल की तरफ आप, आप सबसे ज़्यादा आकर्षित हो रहे हैं उसको पिक करिए। आम, एक से ज़्यादा पाइल चूज़ कर सकते हैं, सारे पाइल चूज़ कर सकते हैं, बट जिसकी तरफ आप आकर्षित हो रहे हैं वही चूज़ करिएगा। आम, चलिए हम शुरू करते हैं अपने पाइल 1 की तरफ से। बाकी पाइल्स यहाँ रखें। ये रहा मेरा पाइल 1। सो नमस्ते पाइल 1। आम, ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने ये चूज़ किया है हैट। सो पहले मैं ब्रेकअप बताती हूँ, फिर हम reading स्टार्ट करेंगे। सो ये इंट्यूटिवली चूज़ किया हुआ चार्म है। ये मैसेज है यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए। ये tarot कार्ड है जो ये बताएगा कि लोग आपके बारे में क्या पसंद करते हैं। और ये आ, हमारा ओरेकल कार्ड है जो ये बताएगा कि लोग आपके बारे में क्या पसंद करते हैं। तो हम एक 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 करके शुरू करेंगे, ठीक है पाइल 1। तो हम शुरू करते हैं चार्म से। तो ऐसा लगता है कि आप लोगों के बारे में जो लोग पसंद करते हैं, एक्चुअली आप बहुत स्टाइलिश लोग होंगे, आपको शायद पता नहीं होता होगा आ, या आपने ये रियलाइज़ नहीं किया होगा, बट लोगों को आप थोड़े से स्टाइलिश लगते हैं। आ, कुछ लोगों को आप में अच्छी बात ये लगती है कि आपसे वो बात शेयर कर सकते हैं, आप उनको अपनी छत्र छाया में संभाल के रखते हैं। आ, और थोड़ा सा आपको समझना मुश्किल है, आ, ऐसा लगता है पाइल 1। ठीक है, अब हम चलते हैं बाउंड्रीज। सो लोग इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं। अम, आज कोई रीडिंग की थी मैंने, उसमें भी यही कार्ड आया था। तो लोग इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं कि आप, आप बहुत मेहनती हैं, आपने बहुत सारी दुख और सुख देखे हैं और उससे ग्रो हुए हैं, उससे बढ़े हैं, एक इंसान के तौर पे बड़े हुए हैं। ठीक है, पाइल 1। और आप में एक बड़कपन है, एक बड़कपन है, आपको लोग रिस्पेक्ट देते हैं, आपकी लोग कदर करते हैं। ठीक है, आप कुछ लोगों को आप में ये बात अच्छी लगती है कि आप अपनी, अपने पावर का यूज़, अपनी ताकत का प्रयोग तभी करते हैं जब उसकी ज़रूरत हो, ऐसे हर छोटी-छोटी बात पर नहीं करते। एग्जाम्पल के तौर पे मानिए आप किसी स्कूल के प्रिंसिपल हैं, तो ऐसा नहीं होता कि प्रिंसिपल आ गए, प्रिंसिपल आ गए तो सारे बच्चों को डर लग जाए, सारे टीचर्स को डर लग जाए। नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा होता है कि आपको रिस्पेक्ट करते हैं लोग, आपसे डरते नहीं हैं। तो ऐसा है कि अच्छा प्रिंसिपल सर आ रहे हैं, अच्छे से रह लो, उनको बुरा लग जाएगा, अरे वो ये ऐसा नहीं चाहते, वो फॉलो कर लो जो वो चाहते हैं। लेकिन अगर आपने किसी को गलत करते हुए पकड़ लिया तो फिर उसकी खैर नहीं। तो ये लोगों में ये अच्छा लगता है लोगों को कि आप बिना मतलब का, बिना ज़रूरत के अपना पावर यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है, आ, कुछ लोगों को ये भी अच्छी लगती है बात आप में कि आप अपने में थोड़ा सा रहते हैं, आपकी एक बाउंड्री सेटअप है, आप उसके अंदर ही रहते हैं, आप अपनी सीमा को लांघते नहीं हैं। ठीक है, देखें और क्या है हमारे पास। Cracked open, rock bottom, surrender to the alchemy of life. तो कुछ लोगों को ये अच्छा लगता है कि आप बहुत फ्लेक्सिबल हैं, आप समय के हिसाब से अपने आप को आपने बदला है। ठीक है, तो ये पाइल मोस्टली ऐसे लग रहा है कि ये पाइल ऐसे लोगों का है जो बहुत मैच्योर हैं, जो अंदर से ना बहुत बड़े हैं, एक्सपीरियंस ने उनको बड़ा कर दिया है, बड़ा बना दिया, चाहे उम्र बीस साल की हो, बट सोच और समझ और समझदारी जो है वो चालीस साल की होगी। चाहे उम्र चालीस साल की हो लेकिन समझदारी जो है वो साठ साल की होगी। तो आपकी समझदारी लोगों को बहुत पसंद है और जो आपने अपने एक्सपीरियंस से अर्जित किया है, आपको वो आपके एक्सपीरियंस से मिला है। आपने जो सीखा है, जो हुआ है आपके साथ, जैसा जो भी एक्सपीरियंस किया है, जो वो उससे आपने सीखा है, ठीक है। तो आप गो विद द फ्लो बहुत आराम से करते हैं। अपने आप को समय के हिसाब से आपने बदला है, अपने आप को समय के हिसाब से बेटर किया है, अप, अपने आप को इम्प्रूव किया है। ये सब चीज़ें लोगों को अच्छी लगती हैं आप में। Pile one ego. So pile one कुछ लोगों को एक्चुअली यहाँ पर भी ये है और यहाँ पर भी है। यहाँ पर थोड़े गुस्से में हैं, यहाँ पर ये स्माइल करते हुए हैं। तो आपके पास एक पावर है पाइल वन। ज़्यादातर लोग आपके में मतलब इस पाइल को देख रहे हैं जो उनके पास एक पावर है और वो उस पावर का इस्तेमाल तभी करते हैं जब वो उसकी ज़रूरत हो, और जब ज़रूरत होती है तो बहुत पक्का करते हैं। तो मतलब ऐसे ही किसी को छोड़ते नहीं, जाने नहीं देते और ऐसे ही किसी को परेशान भी नहीं करते। तो ये बात लोगों को आप में अच्छी लगती, आपकी अच्छी लगती है। आप बहुत, जब आप अपने गुस्से को एक्सप्रेस करते हैं तो बहुत क्लियरली एक्सप्रेस करते हैं। आप, आपका कॉशियस बिल्कुल क्लियर है, आपका दिमाग बिल्कुल क्लियर है। आप इधर उधर की चीज़ें नहीं करते, इधर उधर की बातें नहीं करते। सिचुएशन पड़ेगी तो आप उस रूल को यूज़ करेंगे, नाराज़ होंगे, गुस्सा होंगे, और नहीं है तो आप बड़े प्यार से काम चला रहे हैं, ठीक है। तो अगर कोई गलत है तो उसको आप बोल देंगे कि भाई तुम गलत हो। चलिए देखिए हमारे tarot कार्ड में क्या है। Three of wands, ten of cups, the magician. So pile one, लोगों को ये uh, आपका पैशन बहुत पसंद है। लोगों को ये पता है कि आप कोई भी काम करते हैं उससे पहले प्लानिंग कर लेते हैं, पूरी तरीके से तैयार रहते हैं। मतलब ऐसे रैंडमली नहीं चलते कि आज मुझे घूमने जाना है लेकिन कहाँ जाना है तो पता नहीं है, मैं बाद में सोचूंगा। ऐसा नहीं है आपके साथ। आपको डेट पता होगा, टाइम पता होगा, कहाँ जाना पड़ता है, कैसे जाना पड़ता है, क्या खाना पड़ता है, ये सब चीज़ प्लान्ड होती है आपकी। तो लोगों को आप में ये चीज़ अच्छी लगती है। प्लस प्लान जो है आपका पैशन भी दिखाता है। तो आप जिस चीज़ को एंजॉय करते हैं वो वाला वो वाला काम बहुत अच्छे से करते हैं पाईल 1, ठीक है। आप बड़े ही ऐसे पारिवारिक टाइप के इंसान हैं। आप अपना टाइम अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं, जो बहुत लोगों को पसंद है। बहुत लोगों को अपने अपने परिवार का हिस्सा बनाया है, ये लोगों को बहुत अच्छा लगता है। आप अनजान लोगों को भी प्यार से ट्रीट करते हैं, ये लोगों को बहुत पसंद है। आम, आप में, आपके अंदर ना आपकी पर्सनालिटी में अलग-अलग एस्पेक्ट देखने को मिलते हैं। तो आपको, आप किसी को अपनी नाराज़गी भी आराम से दिखाते हैं, अपना प्यार भी आराम से दिखाते हैं। आप चीज़ें छुपाकर और दबाकर अंदर ऐसे बंद करके नहीं रखते, खुले हैं आप, ओपन हैं। जब आप खुश हैं तो आप फूल दिखाएंगे, जब आप नाराज़ हैं तो आप गुस्सा दिखाएंगे। बहुत क्लियर चीज़ें हैं आ, आपके साथ पाईल 1। और आप जो चाहते हैं आपको पता है वो चीज़ कैसे पाना है। तो लोगों को ये भी चीज़ बहुत अच्छी लगती है क्योंकि आप फ्लेक्सिबल हैं, आप चीज़ों के हिसाब से, समय के हिसाब से अपने आप को बदल रहे हैं, अब अपने आप को बढ़ाया है। तो इस इसलिए आपको ये पता है कि आपको कुछ पाने के लिए क्या करना है। इस वजह से आप लोगों को सलाह भी अच्छी देते हैं। तो कुछ लोगों को आपने सलाह दी होगी जो कि उनको आपकी सलाह पसंद है, उनको ये पता है कि आपके पास आएंगे तो आप अच्छी सलाह देंगे, ठीक है। पाईल 1 देखें आपके लिए क्या मैसेज है। I release what I no longer need. Breaks are always a distraction. They can give us an opportunity to recharge and return to our day with greatest focus. So pile 1, ऐसा समझ में आता है कि आप में कॉन्फिडेंस है, ठीक है, और कभी-कभी आप नॉर्मल दुनिया से ब्रेक भी लेते हैं, कभी-कभी आप बाउंड्रीज खड़ी करते हैं। आप, आपको पता है कि आपकी लिमिट क्या है और आप सामने वालों को भी उनकी लिमिट बता देते हैं। वो अच्छी बात है, वो लोगों को पसंद है और वो आपके लिए भी अच्छी बात है। आप उन चीज़ों को लेके पकड़ कर नहीं बैठते जो आपके काम की नहीं है। अगर किसी बात पे गुस्सा हो, गुस्सा हो गए, नाराज़ हो गए, आपने बोल दिया, बात ख़त्म की, बात, बात आगे बढ़ गई। बात को पकड़ के नहीं बैठते, राय का पहाड़ नहीं बनाते, आप सॉल्यूशन ढूंढते हैं, प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करते। तो ये चीज़ आपके, आपको, आ, आ, आपके अंदर लोगों को पसंद है। और यूनिवर्स का मैसेज ये है आपके लिए कि जिस तरीके से आपको चीज़ें मतलब आप रिलीज़ कर देते हैं जो आपके लिए ज़रूरी नहीं होती, उस तरीके से आपको बीच बीच में ब्रेक भी लेना चाहिए। आप एक ऐसे इंसान हैं जो अपना टाइम दूसरों को बहुत ज़्यादा देते हैं, या तो दूसरों की हेल्प में लगे रहेंगे, दूसरों के लिए करने में लगे रहेंगे, चाहे दूसरा मतलब वो परिवार भी हो सकता है, मतलब कोई भी ऐसा इंसान जो आपसे आपसे अलग हो, अपने लिए नहीं, परिवार के लिए, बच्चों के लिए, पड़ोसी के लिए, या फिर अपने काम में लगे रहेंगे। तो अपने इंडिविजुअल के लिए कुछ नहीं कर पाते तो आप छुट्टी कम लेते हैं, ब्रेक कम लेते हैं, थोड़ा सा अपने लिए टाइम कम निकालते हैं। तो यूनिवर्स आपसे ये बोल रहा है कि अपने लिए टाइम निकालिए, ठीक है। पाइल वन, होपफुल होपफुली ये हेल्पफुल है रीडिंग आपके लिए। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने थॉट्स शेयर करिए। uh, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट uh, पढ़ करके और मैं सारे कमेंट्स को रिप्लाई करती हूँ। तो please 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 subscribe करिए, ठीक है। uh, जिन्होंने नहीं किया है और जिन्होंने किया है उनको थैंक यू वेरी मच. अब हम मूव करेंगे पाइल 2 की तरफ, ठीक है। चलिए चलते हैं पाइल 2 की तरफ। नमस्ते पाइल 2, ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने ये चार्म चूज़ किया है। ये है एक एलिफेंट, ओके। तो ऐसा फील होता है पाइल 2 कि आप लोग जो हैं वो बहुत ईमानदार लोग हैं और लॉयल भी हैं। सो um, आप अगर किसी के लिए करते हैं तो मन से करते हैं, इच्छा से करते हैं, पूरी लगन से करते हैं, ठीक है। आपकी याददाश्त भी बहुत अच्छी है पाइल 2, आपकी याददाश्त बहुत अच्छी है। आप बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें भी याद रखें रखते हैं और उसके हिसाब से काम करते हैं। मतलब ऐसे होता है ना, ऋण चुकाते हैं, ऑब्लिगेशन है कोई तो उसको आप पूरा करेंगे, ठीक है पाइल 2। अब देखते हैं कार्ड्स क्या बोलते हैं। ये है हमारे पास यूनिवर्स की तरफ से एडवाइस, ये है tarot कार्ड्स कि लोग आपके बारे में क्या पसंद करते हैं, और ये हमारा ओरेकल कार्ड कि लोग आपके बारे में क्या पसंद करते हैं। तो पहला है प्रॉस्पेरिटी। सो पाइल 2, लोग आपके लिए ये पसंद करते हैं कि आप बहुत इमोशनल इंसान हैं, बहुत इमोशनल इंसान हैं, बहुत साफ दिल के हैं, कहते हैं ना ही दिल का हीरा, मतलब उस तरीके के इंसान हैं आप लोग।
आप अपने अपने इमोशंस को फ्लो करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। आ, बहुत प्यार भरा हुआ है आपके अंदर। आप बहुत सारे लोगों के मन से उदासी हटाते हैं। तो आप में ये क्वालिटी है कि आप एनवायरनमेंट को और लोगों को बदल सकते हैं अपनी खुशी से, अपने प्यार से। सो, कोई दुखी इंसान अगर आपके पास आता है तो आप अपने प्यार से, प्यार भरी बातों से, अपनी इन अप, अपनी प्रेजेंस से उसके दुख को दूर कर सकते हैं। तो लोगों को सबसे अच्छी बात आप आपका प्यार लगता है। आप जिस तरीके से प्यार आप देते हैं, जिस तरीके से आ, और आपका इमेजिनेशन भी बहुत स्ट्रांग है पाईल 2, और वो भी लोगों को बहुत पसंद आता है। कार्मिक रिलेशनशिप और in energy, polarity, soul growth, conflict. कुछ लोगों को आप में ये पसंद आता है कि आप एक ही जग एक ही समय पे दो अलग अलग जगहों पे दो अलग अलग चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं। तो आप मल्टीटास्किंग हैं, आप मल्टीटास्किंग हैं, आपको अपना काम निकालना आता है। लोग ये पसंद करते हैं आपके बारे में कि आपको अपना काम निकालना आता है। आप अपना काम कैसे निकलवाना है वो आराम से जानते हैं, चाहे वो बाय हुक हो बाय क्रुक हो, जैसे भी हो, जैसे तैसे कैसे भी। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप एकदम सही रास्ता ही फॉलो करें <laughs> बट आप अपना काम निकलवा लेते हैं चाहे जैसे भी। ये भी चीज़ लोगों को आपके अंदर पसंद आती है। अगेन वाटर यहाँ पर है, पानी यहाँ पर है, पानी यहाँ पर है, तो इमोशंस, थोड़ा सा आप इमोशंस के साथ खेल के थोड़ा मैनिपुलेशन करके भी अपना काम निकाल लेते हैं। ये मतलब अपना काम बड़े आराम से निकाल लेते हैं आप। सेक्रीफाइस, सो पाईल 2, ऐसा ऐसा लगता है कि आपको पता है कि किस पल क्या करना है, किससे क्या करवाना है और कैसे करवाना है। सो, आप जो कुछ लोगों को ऐसा लगता है, कुछ लोगों के लिए आपने बहुत त्याग किए हैं, आपने अपनी चीज़ छोड़ी है, तो उन लोगों को ये अच्छा लगता है कि आपने उनके लिए टाइम निकाला। मतलब कुछ भी सेक्रीफाइस हो सकता है, अपने टाइम का सेक्रीफाइस हो सकता है, पैसे का सेक्रीफाइस हो सकता है। मोस्टली ऐसे लगता है कि आप लोगों के लिए अवेलेबल रहते हैं, उनकी दुख सुख सुनने के लिए अवेलेबल रहते हैं, उनको एडवाइस देने के लिए अवेलेबल रहते हैं और अपना कर्म नहीं छोड़ते, ठीक है। जो कर्म के हिसाब से सही है वो करते हैं। फिर मन से चाहे कुछ और हो रहा हो, लेकिन जो कर्म के हिसाब से सही है, जो रूल के हिसाब से सही है, आप वो करते हैं। ये लोगों को पसंद है, ठीक है। देखिए हमारा tarot कार्ड क्या कहता है।
Five of emotions, आप बहुत इमोशनल लोग हैं पाईल 2, डेथ और डेविल। <laughs> बहुत बहुत ही ख़तरनाक कॉम्बिनेशन है, मतलब एकदम। आई होप ये दिख रहा है, दिख रहा है ना? हाँ, मैं यहाँ रखती हूँ थोड़ा। आ, थोड़े से क्लैरिफाई लूँगी मैं, क्योंकि बहुत ऐसे हैवी हैवी से कार्ड आए हुए हैं। बुरा नहीं है आ, क्योंकि हम यहाँ पे अच्छी बातें कर रहे हैं, तो कुछ भी बुरा नहीं है। सो पाईल 1, कुछ लोग, pile 2, sorry, pile 2, कुछ लोगों को आपका, आपके इमोशंस बहुत पसंद हैं, मतलब आप बहुत इमोशनल हैं और आप उसको बहुत आराम से एक्सप्रेस करते हैं। दुखी होंगे तो भी एक्सप्रेस करेंगे, खुश होंगे तो भी एक्सप्रेस करेंगे, एक्साइटेड हैं तो भी एक्सप्रेस करेंगे। आप अपनी मन की बात अपने तक नहीं रखते, आप उसको एक्सप्रेस करते हैं। तो आप मन के बहुत साफ़ हैं, वो लोगों को बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, वो आप में वो चीज़ अच्छी लगती है। और दूसरा, आप, आप ऐसे कॉन्स्टेंटली दुखी नहीं रह सकते, आप आगे मूव ऑन करते हैं, आप कोई रीज़न ढूंढ करके आगे बढ़ जाते हैं। तो मान लीजिए किसी ने आपको दुखी किया, आप उसको माफ़ करेंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाएंगे। आपने नौकरी अप्लाई की थी, समहाउ आपकी नौकरी नहीं हुई, आपको दुख हुआ, आप उसको एक्सेप्ट करेंगे, अपने ऊपर इम्प्रूवमेंट लाएंगे, दूसरी जॉब ढूंढने के लिए आगे बढ़ जाएंगे। तो जो बीत गई है वो बीत गई है, इस तरीके का एटीट्यूड है आपका जो लोगों को बहुत पसंद है। आ, आप चेंज से बिल्कुल नहीं डरते हैं पाईल 2, वो ये लोगों को बहुत पसंद है। आप एकदम फट से चेंज होते हैं, फट से आपका इमोशन जो है वो चेंज हो जाता है। आप आराम से, अब दुखी हुए, अगले ही मिनट आपको ये पता है कैसे अपने आप को चेंज करना है, आप फट से चेंज कर जाते हैं, एकदम चुटकी में बदलते हैं आप अपने आप को, विच इज़ वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। आ, डर से आ, डरते नहीं हैं आप, बदलाव से नहीं डरते हैं आप। डेविल क्लैरिफाइड बाय, कुछ लोगों को आपका जीने का तरीका बहुत पसंद है, पाईल 2। सो उनको ये जिस तरीके से आप लोग, आप लोग में से कुछ लोग बहुत लाविशली रहते हैं, बहुत यू नो अच्छे कपड़े पहनते हैं, महंगे कपड़े पहनते हैं, महंगी कार यूज़ करते हैं, एकदम स्टाइल में रहते हैं, वो चीज़ लोगों को आप में पसंद है पाईल 2, काफ़ी पसंद है। इमोशंस अगेन, आप इमोशंस को ना ऐसे हाथ में लेके घूमते हैं और पोर करते रहते हैं। आप लोगों में से कुछ लोग फ्लर्ट टाइप के भी होंगे, लेकिन आप जब फ्लर्ट करते हैं, जिसके साथ फ्लर्ट करते हैं उसको अच्छा लगता है, तो लोगों को आपका फ्लर्ट करना भी पसंद है पाईल 2। रेड कलर में आपको लोग बहुत पसंद करते होंगे, ठीक है।
चलिए देखते हैं यूनिवर्स का क्या मैसेज है। I give myself permission to learn and grow. यही काम आप कर रहे हैं यहाँ पर पाइल 2। आप, आप ये लर्न करते हैं, अपने इमोशन से लर्न करते हैं, एक्सपीरियंस से लर्न करते हैं और फिर आगे मूव ऑन करते हैं। और यही चीज़ आपसे यूनिवर्स आपको याद दिला रहा है कि आपके जो भी एक्सपीरियंसेस हैं वो आपको कुछ सिखा रहे हैं, ठीक है। और ये सीखने में अपने ऊपर थोड़ा सा जेंटल होना है, ठीक है। अगर चीज़ें आपके प्लान के हिसाब से नहीं चल रही तो कोई बात नहीं, सम, समझिए कि ये आपके लिए एक सीख है, ठीक है। थोड़ा सेल्फ लव की ज़रूरत है आपको। यूनिवर्स कह रहा है कि थोड़ा सा सेल्फ लव में बिलीव करिए, ठीक है पाइल 2। होपफुली ये रीडिंग हेल्पफुल है। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। आपको और कैसी रीडिंग पसंद है सजेशन दीजिए, हम वैसी रीडिंग करेंगे। हम अब जल्दी मिलते हैं अपने अगली रीडिंग में आपसे। तब तक के लिए नमस्ते, अपना ध्यान रखिएगा। मूव करते हैं पाइल 3 की तरफ। नमस्ते पाइल 3, ये उन लोगों के लिए जिन्होंने ये टॉकिंग हार्ट चूज़ किया है। हार्ट है जो मैसेज बॉक्स के अंदर है। uh, तो पाइल 3, ऐसा लगता है कि आप, आप भी दिल के बहुत साफ़ हैं, जैसे पाइल टू, टू के लोग थे। um, आपका दिल बहुत बड़ा है, जो लोगों को शायद उतना कभी-कभी नज़र नहीं आता, लेकिन है बहुत बड़ा दिल आपका, ठीक है। हम देखें हमारे कार्ड्स में क्या है। ये सजेशन है हमारा यूनिवर्स की तरफ से, ये tarot कार्ड्स हैं बताने के लिए लोग आपके में क्या पसंद करते हैं, और ये हमारे ओरेकल कार्ड हैं ये बताने के लिए कि लोग आप में क्या पसंद करते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं लोग क्या पसंद करते हैं। हीलिंग ग्रीफ। आप बहुत ही हीलिंग टाइप के इंसान हैं। हीलिंग टाइप के इंसान का मतलब आपसे बात करके लोगों का दुख दर्द दूर होता है। आप में एक बुद्धिमत्ता है, आपके सोल ने अपने जन्मों जन्म से बहुत कुछ लर्न किया है जो कि आप शेयर करते हैं, अपना एक्सपीरियंस आप शेयर करते हैं लोगों के साथ, और लोगों को उस शेयरिंग से हेल्प मिलती है अपने आप को आगे लीड करने में, ठीक है, आगे जीवन में बढ़ाने में। आप लोगों में से बहुत सारे लोग साइकिक टाइप के लोग हैं, you know हाथ देखना, चेहरा देख के भविष्य बताना, tarot कार्ड रीडिंग करना। आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है एंड लोग उस इंट्यूशन को मानते हैं, लोग आपकी बातों को मानते हैं, लोग आपसे राय लेना पसंद करते हैं क्योंकि आपके साथ आपका इंट्यूशन है, आप में एक हीलिंग पावर है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग नज़र वज़र उतारते होंगे तो लोगों को हेल्प होती होगी।
ठीक है पाइल 3, अगर आप हीलिंग वाला काम करते हैं, tarot कार्ड रीडिंग करते हैं, भविष्य वाणी करते हैं या ऐसा कुछ चीज़ें करते हैं जहाँ पे एनर्जी एक्सचेंज होती है लोगों के साथ, तो प्लीज़ अपने प्रोटेक्शन के लिए कुछ चीज़ें रखें। चाहे वो कोई स्टोन पहने, बेसिकली ब्लैक कलर का कुछ पहनेंगे तो अच्छा रहेगा। कॉपर कलर भी अच्छा है आपके लिए, ठीक है। देखें लोग क्या पसंद करते हैं आपके बारे में। Lifting the veil, questioning everything, anything unaligned must go. आप चीज़ों को वैसे ही एक्सेप्ट नहीं करते जैसा वो है। आप साइंस ढूंढते हैं चीज़ों के पीछे, लॉजिक ढूंढते हैं चीज़ों के पीछे, तो लो, लोगों को आपका लॉजिक पसंद आता है, लोगों को आपका तर्क वितर्क पसंद आता है। आम, आप चीज़ें बस ऐसे ही, मतलब ऐसे भेड़ चाल में नहीं चलते कि एक के बाद दूसरे को फॉलो करते रह गए और चलते रह गए, नहीं। आप लॉजिक के साथ जीवन जीते हैं। आप, आपको जो सही लगता है आप वो करते हैं, बट सही कैसे लगता है उसकी भी, भी रीजनिंग होती है आपके पास। तो लोगों को ये पसंद है। बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है पाइल 2 आपका, आपका पाइल 3 आपका, आपका इंट्यूशन इतना स्ट्रांग है, पता नहीं क्यों आज मैं पाइल्स में बहुत मिक्सड अप हो रही हूँ। आपका इंट्यूशन उतना स्ट्रांग है और आपका तर्क वितर्क भी बहुत, बहुत स्ट्रांग है। तो अगर आप दोनों का कॉम्बिनेशन लेके चलेंगे तो आप जो सोल्यूशन निकालेंगे वो बहुत अच्छा सोल्यूशन होगा और शायद कुछ लोग आपका सोल्यूशन अप्रिशिएट करते हैं। Impartial, so pile 3, nine, nine number दिख रहा है मुझे, 9 10। आप जो काम करते हैं वो उठाते हैं, उस काम को पूरा ख़त्म करते हैं, ठीक है, आ, चाहे वो जैसे भी करें, बट अगर आपको 2 दिन में काम ख़त्म करने के लिए दिया गया है और आपने कमिटमेंट की है तो आप वो ख़त्म करेंगे। ये चीज़ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। अगेन आपका इंट्यूशन, जब आप किसी को कोई सलाह कर देते हैं, कोई बातें बताते हैं, तो वो बात उनको अच्छी लगती है, वो सलाह उनको अच्छी लगती है, वो सलाह उनके काम आती है। तो लोग आपकी सलाह को लुक फॉरवर्ड करते हैं, देख, देखते हैं कि आप क्या सलाह देंगे और वो कितना काम आएगा। अब देखते हैं हमारे पास tarot कार्ड में क्या है। 9 of wands, king of swords और 7 ऑफ पेंटिकल्स। आप में बहुत ज़्यादा पेशेंस है जो लोग एडमायर करते हैं पाइल 3। आप में बहुत हिम्मत है, बहुत पेशेंस है, बहुत बुद्धि है, बहुत विजडम है। लोग आपका विजडम एडमायर करते हैं, लोग आपका पैशन एडमायर करते हैं, लोग आपका कॉन्फिडेंस एडमायर करते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप में अच्छी हैं। आप में सोचिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है पेशेंस और पेशेंस और पैशन का ये ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, बहुत रेयर कॉम्बिनेशन होता है। तो आप अपने मन लगा के अपना काम करेंगे और फिर पेशेंटली वेट करेंगे रिज़ल्ट का, और आप दिल से सारी चीज़ें, दिल के साफ हैं आप, लेकिन जो डिसाइड करते हैं वो अपना बुद्धि यूज़ करके करते हैं, क्योंकि आप हर चीज़ को क्वेश्चन करते हैं। तो ये चीज़ लोगों को अच्छी लगती है आपके अंदर कि आप ऐसे ही चीज़ें एक्सेप्ट नहीं करते, आप उसको माप तोल के समझ के फिर एक्सेप्ट करते हैं। लॉजिक लॉजिकल इंसान है। अब देखें यूनिवर्स क्या कह रहा है हमें। यूनिवर्स कह रहा है I can change how I feel. So यहाँ पर थोड़ी सी रिजिडिटी नज़र आती है मुझे। आप you know आप थोड़ा सा अपने थॉट को लेकर खड़े रहते हैं ना, चीज़ समझ नहीं आई तो आगे नहीं बढ़ेंगे। तो यूनिवर्स आपको कह रहा है कि कभी कभी आपको चीज़ों को छोड़ना चाहिए, ठीक है। आ, कभी कभी चीज़ें जैसी होती हैं वैसी दिखती नहीं है, तो उनको वैसे ही एक्सेप्ट करना चाहिए। अपने आप को बदलिए, अपना नज़रिया बदलिए, ठीक है। पाइल 3, होप कि ये रीडिंग हेल्पफुल है। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, बताइए मुझे अगर आपको कोई और रीडिंग पसंद है, मैं कुछ करूँ ऐसे तो प्लीज़ सजेस्ट करिए। आ, हम अपनी अगली मीटिंग में जल्दी मिलते हैं, रीडिंग में जल्दी मिलते हैं। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। नमस्ते।